गाइज आज के टाइम में हर स्टूडेंट ये चाहता है कि पॉलिटेक्निक में वो अच्छी रैंक लेकर गया है, जिससे कि उसको अच्छा कॉलेज मिल पाए, अच्छा करियर मिल पाए, अच्छा करियर ऑप्शन मिल पाए, लाइफ अच्छे से जी पाए। तो आज की video me हम आप बात करेंगे कि मॉडल पेपर का कितना यूटिलाइजेशन होता है, मॉडल पेपर जो है पॉलिटेक्निक का क्या आप वो हेल्प करेगा आपका पॉलिटेक्निक का एंट्रेंस एग्जाम निकालने में। आज की video में इसी के बारे में बात करेंगे। पहली बार आप polytechnic adda चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हर video के प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। अगर हम मॉडल पेपर की बात करें, देखो मॉडल पेपर पहले ही मैं आपको बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, कोई भी मॉडल पेपर हो। आ, देखो पॉलिटेक्निक जो है ना आ, हमेशा जो होता है कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन होता है। ऐसा नहीं कि रेडीमेड क्वेश्चन पूछ दिया गया, कभी कभार होता है रेडीमेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन कॉन्सेप्ट बहुत तगड़ा होता है। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स का जो कॉन्सेप्ट है टेंथ लेवल के ही कॉन्सेप्ट पे जो सिलेबस है वो थोड़ा सा आपके बोर्ड के सिलेबस से भी अलग होगा। मैं ये बात बोल रहा हूँ, जो बोर्ड का बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सिर्फ टेंथ का जो सिलेबस है उसको कंप्लीट करने पे हम अच्छे रैंक लेकर आ जाएंगे, ऐसा नहीं है। टेंथ का अलावा भी कुछ सिलेबस कवर किए जाते हैं, इसीलिए सबसे पहले आप पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस का सिलेबस देखिए कि सिलेबस में क्या-क्या चीज़ें कवर अप है। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स से बहुत सारे आउट ऑफ सिलेबस भी चीज़ें होती हैं जो बोर्ड की सिलेबस होते हैं उससे अलग होता है। अरे भाई आप इंजीनियरिंग करने जा रहे हो तो सिलेबस तो थोड़ा अलग होगा ना, चीज़ें तो थोड़ी अलग होंगी ना आपके लिए, तो वहाँ पर आपको फाइट करना पड़ेगा, वहाँ पे चीज़ें आपको समझना पड़ेगा। जब तक आप समझोगे नहीं, जब तक आप जानोगे नहीं, तो वहाँ पे चीज़ें सिर्फ और सिर्फ आपको लगेंगे अरे यार ये क्या हो रहा है, शायद ये नहीं करता तो मेरे लिए बेटर होता। तो मॉडल पेपर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। आप कम से कम दस साल का मॉडल पेपर उठाइए और Solve करना शुरू करिए। और मॉडल पेपर ऐसे नहीं कि चलो पहले फिजिक्स केमिस्ट्री कर लेते हैं, उसके बाद फिर ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, तो उसके बाद आराम करते हैं। मॉडल पेपर जब आप Solve करो ना गाइज, तो आपका जो घड़ी का टाइम है, वॉच, अपना फ़ोन उठाइए, अपने फ़ोन में टाइमर लगाइए कि हाँ भैया तीन घंटे का पेपर है और पूरा तीन घंटे Solve करना है। तो उसके लिए सबसे पहले अपनी प्रिपरेशन कर लीजिए, पहले स्ट्रेटजी और प्लानिंग बना के उसको एग्जीक्यूट करना ही पॉलिटेक्निक में अच्छा रैंक लेकर आ सकते हो। सबसे पहले अपनी स्ट्रेटजी बना लो कि पूरे सिलेबस कंप्लीट कर लो, सिलेबस कंप्लीट करने के बाद रिवीजन कर लो, और जब आपको लगे कि नहीं अब मेरा बेटर हो गया है तो आप अनसॉल्व पेपर उठाओ, Solve नहीं अनसॉल्व पेपर उठाओ। अनसॉल्व पेपर को उठा के पूरा तीन घंटे बैठो, अनसॉल्व पेपर, एक अनसॉल्व पेपर वीक में एटलीस्ट दो अनसॉल्व पेपर आप Solve करो, ठीक है। दो अनसॉल्व Solve करोगे तो उसमें पता चल जाएगा, आपको खुद ही पता चल जाएगा आप कितने पानी में हो, आपकी कितने रैंक आने वाली हो, आप कितना क्वेश्चन कर पाओगे।
ट्रस्ट मी गाइस, 10 से 12 साल का अगर आपने कर लिया पॉलिटेक्निक का अनसॉल्व ना, तो वहाँ से आप अगर अच्छा स्कोर कर रहे हो, अपना लैकिंग पॉइंट भी पता चल जाएगा कि मैथ में हम कहाँ लैक कर रहे हैं, कौन सा लैकिंग पॉइंट हम मैथ में कम क्वेश्चन क्यों कर पा रहे हैं। उससे आपको जो आइडिया लगे, जो आपका वीक एरिया, चाहे वो मैथमेटिक्स हो, चाहे वो फिजिक्स हो, चाहे वो केमिस्ट्री हो, जो वीक एरिया है उस पर जाकर के आपको ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। तो अभी आपके पास टाइम है, उस टाइम का पूरा यूटिलाइजेशन करिए, और अगर नहीं यूटिलाइजेशन करोगे तो फिर वही होगा, अनवांटेड कॉलेज, अनवांटेड रैंक आएगी, फिर आपको लगेगा वाह हमने तो कमाल कर दिया, और फिर आप कहोगे चैनल पे आकर के सर आप तो बताते थे पॉलिटेक्निक के बाद ये हो जाएगा वो हो जाएगा और कुछ नहीं हुआ। तो आप स्टूडेंट हो, हमने इंडस्ट्री में 10 साल से ज़्यादा टाइम दिया है, तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इसीलिए बता रहा हूँ कि आप सीरियस रहो अपने करियर को लेकर के। करियर कोई ऐसी चीज़ नहीं कि हंसी मजाक चीज़ें चल जाएंगे। It's a very tough and complicated things कि आपको अपने करियर को लेकर बहुत ही ज़्यादा गाइस सीरियस रहना पड़ेगा। जब आप अपने करियर को लेकर सीरियस रहोगे ना, तभी जाकर के आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाओगे, समथिंग डिफरेंट आप कर पाओगे। और नहीं सीरियस रहे तो शायद वही करियर आपका लाइफ करप्ट कर देगा। फिर आपको लगेगा अरे यार मैंने क्या कर दिया लाइफ में, शायद मुझे नहीं करना चाहिए था, शायद मैं ये नहीं करता तो मेरी लाइफ बहुत अच्छी होती। तो मेरा काम था आपको बताना, मैंने दिया आपको बताया। तो video में इतना ही। और जो लोग, अ, Telegram पे वो भी जाके ज्वाइन कर ले, जिनको Career Consulting सर्विसेज चाहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन दिया, एक बार जा करके वो लोग भी देखें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.